Information Technology Centre को सब्सक्राइब करने के लिए ये वाला बटन दबाएं। वेलकम फ्रेंड्स, मेरे चैनल Information Technology Centre में आपका फिर से स्वागत है। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट जरूर चेक करें। शेयर मार्केट के video, national pension scheme, public provident fund, sovereign gold bond और भी बेहतरीन इन्वेस्टमेंट प्लान के वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। आज हम देख रहे हैं बैंक ऑफ इंडिया में करंट Fixed Deposit पर इंटरेस्ट रेट कितनी है। आज की तारीख में Fixed Deposit पर इंटरेस्ट रेट कितनी चल रही है। Fixed Deposit को टर्म डिपॉजिट, TDR, STDR कई नामों से जाना जाता है। तो Fixed Deposit या FD पर कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है करंट में, उसी का जानकारी का है ये वीडियो। तो चलते हैं BANK OF INDIA की FD इंटरेस्ट जानने के लिए। फ्रेंड्स, ये आ चुके हैं हम BANK OF INDIA की FD इंटरेस्ट जानने के लिए। तो देखते हैं, सबसे पहले आप देख सकते हैं कम से कम BANK OF INDIA में सात दिन की FD आप करवा सकते हैं और तीन तरह की FD देती है ये, और इन तीनों ही तरह की FD पे ये देखिए सात दिन से लेकर अगर 45 दिन तक का हम टेन्योर देखें तो इसमें तीन ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन सात से चौदह दिन का, दूसरा ऑप्शन पंद्रह से तीस दिन का, तीसरा ऑप्शन इकतीस से पैंतालीस दिन का। लेकिन तीनों में ही जो करंट में इंटरेस्ट रेट है वो सेम है। आप देख सकते हैं 3.25% इंटरेस्ट रेट रखी गई है जनरल सिटीजन के लिए और सीनियर सिटीजन के लिए रखी गई है 3.75%। 60 वर्ष या उससे अधिक के लोगों के लिए ये स्कीम है सीनियर सिटीजन स्कीम। फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो देखेंगे कि BANK OF INDIA की रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या रही है। तो आप देखें छियालीस दिन से लेकर अगर 179 डेज तक की अगर आप FD कराते हैं BANK OF INDIA में तो आपको rate of interest general citizen को मिलेगी 4.25%, जबकि सीनियर सिटीजन को दी जाएगी 4.75% इंटरेस्ट रेट। फिर इसके आगे और स्कीम है, देखते हैं क्या है स्कीम। अगली स्कीम है कि अगली स्कीम में भी आप देखेंगे एक तो 180 डेज से 269 डेज वाली है और दूसरी है 270 डेज से लेस देन वन ईयर वाली। लेकिन दोनों ही स्कीम में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है जनरल सिटीजन के लिए, लिए रखी गई है 4.75% और सीनियर सिटीजन के लिए, लिए रखी गई है 5.25%। फिर नेक्स्ट स्कीम देख लेते हैं BANK OF INDIA की। तो नेक्स्ट स्कीम में आपको देखने को मिलेगा कि वन ईयर से one year and above to less than two years, इसमें कितनी रखी गई है rate of interest 5.25% general citizen के लिए रखी गई है और सीनियर सिटीजन के लिए कितनी रखी गई है 5.75% करंट इंटरेस्ट रेट। इसके बाद अगली स्कीम और है इसकी, ये देखिए अगली स्कीम क्या कह रही है। अगली स्कीम में आप देख सकते हो कि ये है स्कीम, दो साल से लेकर अगर दस साल तक की आप FD कराते हैं BANK OF INDIA में तो आपको जनरल सिटीजन को 5.30% ब्याज मिलेगा पर एनम, जबकि सीनियर सिटीजन को.
एट ज़ीरो परसेंट ब्याज मिलेगा। तो ये कहानी है सारी की सारी इस स्कीम की। आप देख सकते हैं अलग अलग टाइम पीरियड में अलग अलग इसकी रेट ऑफ़ इंटरेस्ट है। अब खास बात, जब भी FD कराएँ, मेरी सलाह है कि टेन्योर के अंतिम दिन की बजाय टेन्योर के प्रारंभ फ़र्स्ट डे तक की कराएँ। जैसे आप अगर मान लीजिए ये वाली सेक्शन में बात करूँ, इस वाले की ये 45 दिन की FD कराने के बजाय आपको कितने दिन की करानी चाहिए? 46 दिन की। क्यों? क्योंकि एक दिन अगर आपने बढ़ा दिया तो रेट ऑफ़ इंटरेस्ट आपको कितना मिलेगा? 4.25 परसेंट। ऐसे ही अगर मान लीजिए आपने यहाँ कितने दिन की कराई? 269 डेज़ की कराने की बजाय आप 270 डेज़ की कराइए, एक दिन बढ़ाकर। तो आपको देखो, यहाँ तो खैर 4.75 परसेंट मिल रहा है, हम यहाँ ले चलते हैं। देखो लेस देन वन ईयर एक साल से कम की कराई, एक दिन भी कम कराओ भला ही, लेकिन 4.75 परसेंट ही ब्याज मिलेगा। लेकिन एक साल की कराओगे तो 4.25 परसेंट ब्याज 5.25 परसेंट ब्याज मिल रहा है। कहने का मतलब जब जब रेट ऑफ़ इंटरेस्ट में चेंज होगा तो आप क्या करना हमेशा FD का जो टेन्योर टेन्योर है, उसके फ़र्स्ट डे को आप FD कराएँ तो उससे आपको हमेशा बेनिफिट होगा, क्योंकि बढ़ती हुई ब्याज दर आपको देखने को मिलेगी। अगर चैनल अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, चैनल अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण शेयर बाज़ार, नेशनल पेंशन स्कीम और बेस्ट इन्वेस्टमेंट प्लान्स की 100% सही और संपूर्ण जानकारी मिलेगी। आप मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें, वो नीचे की साइड में है, देखें उसको। और आज का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।